हेलो एंड welcome दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Delhi Sultanate की। मैं हूं प्रकृति Kapoor और Delhi Sultanate एंशिएंट इंडिया के बाद मेडिवल इंडिया का सबसे पहला पार्ट है। तो जब मेडिवल इंडिया की शुरुआत हुई उससे पहले ही भारत में कुछ आक्रमण हुए, जैसे कि मोहम्मद कासिम, महमूद गजनवी जिसने सत्रह बार आक्रमण किया, और मोहम्मद गोरी जिसने कहीं ना कहीं भारत पे अपना राजपाट स्थापित कर लिया था। तो हम पहले ये देख लेते हैं कि ये जो मेडिवल इंडिया है या जिसे मध्यकालीन भारत भी कहा जाता है, इस मध्यकालीन भारत को हम किस तरह से पढ़ेंगे। तो इस मध्यकालीन भारत को हम तीन भागों में पढ़ेंगे। जो इसका फर्स्ट पार्ट है जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो है Delhi Sultanate. Delhi Sultanate जो है इसमें हम दिल्ली सुल्तान के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद जो सेकंड पार्ट आएगा वो आएगा मुगल काल का या मुगल शासक का या मुगल्स का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको पता है। और थर्ड पार्ट है जो हम जिसको पढ़ने वाले हैं थर्ड पार्ट के विदिन, वह है यूरोपियन कंपनीज। आज हम यूरोपियन कंपनीज हम थर्ड पार्ट में पढ़ेंगे। आज हम बात करने वाले हैं Delhi Sultanate के बारे में। उसके बाद सेकेंड वीडियो में मुगल काल और थर्ड वीडियो में यूरोपियन कंपनी। तो स्टार्ट करते हैं Delhi Sultanate. जब हम Delhi Sultanate की बात करेंगे तो इसमें कई सारी डायनेस्टीज आई, जैसे कि गुलाम डायनेस्टी जिसे स्लेव डायनेस्टी कहते हैं। अगली है खिलजी डायनेस्टी, नेक्स्ट है तुगलक डायनेस्टी, उसके बाद आती है सैयद डायनेस्टी और जो फिफ्थ है वो है लोधी डायनेस्टी। लोधी डायनेस्टी दिल्ली सल्तनत की आखिरी डायनेस्टी है। तो बात करते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक की। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि गुलाम वंश या कह सकते हैं स्लेव डायनेस्टी, इसके संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक हैं। 1206 से 1290 तक, 1206 टू 1290 तक ये स्लेव डायनेस्टी रही। इसकी स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। इसे स्लेव डायनेस्टी इसलिए कहते हैं क्योंकि जिस मोहम्मद गौरी की हम बात कर रहे थे ये उनके गुलाम थे और इन्होंने इस डायनेस्टी की स्थापना की थी। इन्होंने अपनी राजधानी लाहौर को बनाया था और बहुत बड़ा दिल होने के कारण इन्हें लाख लाख बख्श भी कहा जाता था। मध्यकालीन भारत की अगर हम बात करें तो रेवेन्यू सिस्टम जो राजस्व प्रणाली है वो यही लेकर आए थे। कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करें तो आपने कुतुब मीनार का नाम सुना होगा। इस कुतुब मीनार की नींव इस कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही रखी थी, शुरुआत इन्होंने ही की थी। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट बिल्डिंग ढाई दिन का झोपड़ा इन्होंने ही बनवाया था। इसके बाद आते हैं इनके गुलाम इल्तुतमिश।
इल्तुतमिश को स्लेव ऑफ़ स्लेव कहा जाता है, गुलामों के गुलाम। क्यों? क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे, वो मोहम्मद गोरी के गुलाम थे और इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक के। इस हिसाब से ये गुलाम के भी गुलाम थे, इसीलिए इन्हें स्लेव ऑफ़ स्लेव कहा जाता है। इन्होंने कुछ प्रथाएँ चलाई, जैसे कि तुर्के चलगाही और इक्ता प्रणाली। कुतुब मीनार का अधूरा काम छोड़कर ही कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी तो इन्होंने कुतुब मीनार के निर्माण का कार्य पूरा किया। इसके बाद आती है इनकी बेटी रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की पुत्री है और ये इल्तुतमिश की बेटी है और साथ ही साथ Delhi Sultanate पर पहली महिला शासक, पहली महिला मुस्लिम शासक हैं ये। ये पर्दा नहीं करती थी, जिसका बाद में काफ़ी विद्रोह भी हुआ। इसके बाद आते हैं बलबन। बलबन जो कि एक महाप्रतापी शासक रहे। इसी बलबन की बात करें तो इन्होंने इक्ता प्रणाली और तुर्के चलगाही, ये दोनों ही प्रथाएँ जो कि इल्तुतमिश ने शुरू की थी, उनका समाप्त, उनको समाप्त कर दिया, खत्म कर दिया। इन्होंने काफ़ी हिंदुओं को ऊंची ऊंची पदों पर स्थान दिया। यदि इनके कार्यकाल की बात करें तो बलबन के कार्य कार्यकाल में आमिर खुसरो और आमिर हसन जैसे बड़े-बड़े कवि भी आए। आमिर खुसरो को तूते हिंद कहा जाता है और इसके, इस डायनेस्टी के आखिरी शासक का नाम भी आप ध्यान रखेंगे। बात करते हैं गुलाम वंश के बाद अगले वंश खिलजी वंश की। तो खिलजी वंश की जब बात करेंगे तो यहाँ पर जो बगल में आपको एक व्यक्ति नजर आ रहे हैं, 1219 से 1320 तक इस जलालुद्दीन खिलजी नाम के व्यक्ति ने इस खिलजी वंश की स्थापना की थी। लेकिन बाद में इनको ही, इनको इनके दामाद ने मारकर इनकी जगह ले ली। आपको ज़रूर याद होंगे ये व्यक्ति जो है अलाउद्दीन खिलजी। हमने मूवी भी देखी होगी। अलाउद्दीन खिलजी ने मूल्य नियंत्रण प्रणाली यानी कि पैसों के ऊपर कंट्रोल करने की सिस्टम को लेकर आया था और सबसे ज़्यादा टैक्स भी इन्होंने ही वसूला है। Delhi Sultanate की बात करें तो इन्होंने कई सारी बिल्डिंग्स बनाई, जैसे अलाई का दरवाज़ा, सीरी का किला, जमेत खान मस्जिद, और हज़ार खंबा महल। इसके बाद आते हैं मुबारक खिलजी, जो कि खिलजी डायनेस्टी के अगले शासक थे। इनको खलीफा भी कह के बुलाया जाता था। एग्ज़ाम में पूछा जाता है, खलीफा किसको कहते थे? और अंतिम शासक खिलजी डायनेस्टी के थे खुसरो खां। अंतिम शासक भी इंपॉर्टेंट होते हैं। आगे बढ़ते हैं, खिलजी डायनेस्टी के बाद तुगलक डायनेस्टी की बात करते हैं। 1320 से 1414 तक का ये टाइम था, जबकि तुगलक डायनेस्टी आई थी। इसकी स्थापना गयासुद्दीन तुगलक ने की थी। अगर हम इनकी बात करें तो इनका एक सेनापति था जूना खां। गयासुद्दीन तुगलक का एक सेनापति था जूना खां। 29 बार मंगोलों का, मंगोल विदेशी लोग थे, इनका आक्रमण भारत पे इन्हीं के समय पर हुआ था। जूना खां ने एक लकड़ी का महल बनवाया था, जिसके नीचे दब के गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो गई। बाद में इनके सेनापति जूना खां ने राजा का पद संभाल लिया और इसी जूना खां ने अपना नाम मोहम्मद बिन, बिन तुगलक रखा था। इन्हीं के समय पर एक अफ्रीकी यात्री इब्ने बतूता आया था। आप देख के मुझे कमेंट करना कि इब्ने बतूता ने कौन सी किताब लिखी थी। पूछा जाता है इब्ने बतूता कहाँ से आया था, तो आंसर है मोरक्को। अमीर कोही नाम की भी स्थापना इन्होंने ही की थी, मोहम्मद बिन तुगलक ने, जो कि कृषि से रिलेटेड है। इन्होंने चमड़े के सिक्के चलाए थे, इसलिए इन्हें पागल शासक भी कहा जाता है, पागल राजा। जो अंतिम शासक थे वो थे महमूद तुगलक। आगे बढ़ते हैं और अगली डायनेस्टी की बात करते हैं जो है सैयद डायनेस्टी 1414 से 1451, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हमें इसके संस्थापक का नाम याद रखना है जो कि खिज्र खां, और इसके अंतिम शासक का नाम भी हमको याद रखना है जिनका नाम है अलाउद्दीन आलम शाह। आगे बढ़ते हैं, तुगलक और सैयद के बाद लोधी डायनेस्टी की बात करते हैं। लोधी डायनेस्टी जो 1451 से 1526 तक चली। इसकी स्थापना करने वाले व्यक्ति थे बहलोल लोधी, पहले शासक। इन्होंने बहलोल के सिक्के भी चलाए थे, बहलोल सिक्के।
इसके बाद जो अगले शासक आए, वो आए सिकंदर लोधी। ये सिकंदर लोधी बहुत इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि 1504 1504 में इस सिकंदर लोधी ने आगरा की स्थापना की थी। और इसके बाद आते हैं इब्राहिम लोधी। इब्राहिम लोधी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लोधी वंश के आखिरी शासक थे और यहाँ तक कि ये पूरे Delhi Sultanate के आखिरी शासक थे। एक पानीपत का युद्ध इन्होंने लड़ा था 1526 में। ये युद्ध बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच हुआ था, जिसमें इब्राहिम लोधी हार गए थे और बाबर जीत गए थे और यहीं पर उन्होंने मुगल मुगल साम्राज्य की स्थापना करी थी। मोहम्मद गोरी ने कई युद्ध लड़े।